जैसे कि आपको पता है, अब क्लास टेंथ और ट्वेल्थ का रिजल्ट 20 मई के बाद आएगा, बिकॉज 3 मई को वेबसाइट क्रैश हो गई थी और देन 3 बजे के बाद वहां पर मैसेज डिस्प्ले होने लग गया कि आपका रिजल्ट 20 तारीख के बाद आएगा। बट इतना डिले क्यों? यहां पर मैं आपको बता दूं कि क्लास 10 का रिजल्ट ऑलमोस्ट पूरा तैयार है। सीबीएसई चाहे तो अभी डिक्लेयर कर दे और आपको अनाउंस कर दे, पर वो ऐसा नहीं करेगी। बाकी 12वीं का रिजल्ट इतना डिले क्यों कर रहे हैं? बिकॉज जो 12वीं क्लास की कॉपी है वो रीचेक की जा रही है, वो दोबारा क्रॉस चेक की जा रही है। और यहाँ पर आपको बता दूं कि कभी भी रीचेक होती है कॉपी तो जो बच्चों के मार्क्स 22 या 23 पे अटके होते हैं उनको बहुत फायदा होता है, बिकॉज अब जो रीचेक करेगा टीचर वो उनको 26-27 तक पहुंचा देगा, उनको एक्स्ट्रा मार्क्स मिल जाएंगे। वो ये नहीं चाहते कि यार 2-4 नंबर से बच्चे का पूरा साल खराब हो जाए, तो इसलिए आप सब बच्चों को फायदा होने वाला है। जब भी क्रॉस चेक होता है तो बच्चों को एडवांटेज ही होता है, उससे आप सबको एक एडवांटेज होगा। जो क्यों? क्योंकि कई बार कई बार मार्क्स नहीं मिल रहे होते तो वो आपको मिल जाएंगे, इसलिए आपको एडवांटेज होने वाली है। और डिले होने का एक और कारण है, बिकॉज आपको पता है कि इलेक्शन वगैरह चल रहे हैं, तो जो बाबू वगैरह होते हैं चाय पानी पिलाने वाले, उनकी वहां पर जरूर क्या लगती है, ड्यूटी लगती है। और जो सीबीएसई के वहां पर जो बाबू वगैरह होंगे तो उनकी भी वहां पर ड्यूटी लगेगी। कई बार टीचर जो कर्मचारी वगैरह होते हैं उनकी ड्यूटी लगी होती है, तो इस करके थोड़ा सा डिले हो जाएगा आपके रिजल्ट में। बाकी आप अपना टेंशन मत लीजिए, आप सबका रिजल्ट काफी अच्छा आएगा। और बाकी यहाँ पर मैं नीट वाले बच्चों को यहाँ पर बेस्ट ऑफ लक कहता हूँ, बिकॉज आप सबको पता है कि कल आपका नीट का एग्जाम है, तो आप टेंशन मत लीजिए। यहाँ पर आपको एक टिप दे देता हूँ, जब आपका एग्जाम स्टार्ट होगा तो जो आपको सेक्शन आता है सबसे पहले उसे कंप्लीट कीजिए, और बाकी आप फ्रीली माइंड होके पूरा पेपर अटेम्प्ट करना, आप सबका पेपर काफी अच्छा जाएगा। बाकी मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखें, बाय बाय, टेक केयर।